फिर आप नहीं कमा सकते हो। आज मैं दस तरीके से कमा रहा हूं, दस अलग अलग तरीकों से कमा रहा हूं, ठीक है। इसमें निवेश भी शामिल है, इन्वेस्टमेंट जिसको बोलते हैं। मैं शेयर मार्केट में भी इन्वेस्ट करता हूं, वहां से भी कमाता हूं। प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करके वहां से भी कमाता हूं। मैं आपको आज थोड़ी सी सच्चाई बता देता हूं। तो शेयर मार्केट, प्रॉपर्टी, फिर ऑनलाइन छोटे छोटे से प्लेटफॉर्म है ना, यूट्यूब चैनल्स, तो आप अंदाजा लगा लो कि मैं अपने आप को, और एक और बात, पैसे से पैसा कमाना वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास पैसा है, उससे पैसा कैसे कमाया जा सकता है। तो वो सारी चीजें आपके सामने धीरे धीरे खुलेंगी। लेकिन आप, सवाल ये है कि आप शुरुआत करना जरूरी है कि पैसा कमाना अल्टीमेटली मकसद क्या है, पैसा कमाना। समझ में आता है? स्टडी भी कर रहे हो तो आपके माँ बाप क्या चाहते हैं, बच्चे पांव पे खड़े हो जाएं, पैसा कमाना शुरू कर दें। सही बात है। तो बस यही मकसद है। तो आप ना जब एक बार दस रुपया कमाओगे यार, एक बार सौ रुपया कमाओगे ना, तो फिर आपको अच्छा लगेगा कि मैं मैं अब मैं भी अर्न कर सकता हूं। ये फीलिंग आनी जरूरी है यार, आई कैन ऑल्सो अर्न. और ये फीलिंग तो मेरे को, मैं जब छोटा सा बच्चा था, छह सात साल का, मेरे को तभी आ गई थी। मेरे पापा ने मुझे शॉप पे बिठाया, मैंने सारा काम सीखा, पता लगा कैसे बेचते हैं, मैंने एक दिन बेच के दिखा दिया। फिर पापा जाते थे, मैं अकेला शॉप पे होता था, मैं घी साबुन ये सब बेचना शुरू कर दिया मैंने। तो मेरे में बिलीव आ गया कि मैं भी बेच सकता हूं।